गुट मॉर्णी स्टूरांस आज हम नेज ट्राइंग निकालने वाले है वेजिटेबल का तो हाज हम स्क्वेर शेप में सिम्बला मिर्च याने कैप्सिकम का ड्राइंग करने वाले है देखो पहले स्केल लोग हम 4 सेंटिमीटर्स मेजर लेंगे और उससे एक स्क्वेर रेड कैप्सिकम याने सिम्बला मिर्च देखो इस तरह से पहले हमें मैं यहां से शुरुवात कर रही हूँ देखो उसी तरह हलके हाथों से हमें पेंसिल से ड्रा करना है पूरी ड्राइंग होने के बाद हम उससे डार करेंगे पेंसिल से ही हमें डार करना है और हमें उसे वाटर कलर देना है दखो कैपसिकम तीन कलर की भी होती है यलो कलर रेड कलर एंड ग्रीन कलर तो आज ग्रीन कलर की कैपसिकम निकालने वाले हैं आपको अच्छी लगती है हाँ ये कैपसिकम तीन कलर की तो होती है आज मैं ग्रीन कलर की ये ड्राइंग करने वाली हूँ देखो इस त द्राइंग खराब नहीं इसलिए बाद में अगर हमें पूरा पता चला कि हमारी ड्राइंग परफेक्ट है तो हमें इसे पेंसिल से डार करना है यहाने शेडिंग करने आउटलाइन देनी देखो इस तरह से आपको भी आपके ड्राइंग बुक में इसी तरह का क्याप से करमक किलिमीटर जो मैंने लिखाता वो भी इरेज कर दो अब आपको क्या करना है यह जो मैं कुछ पॉइंट से मतलब ज्यादा एक्टिव इतने के लिए थोड़ा वो चेंज कर रहे हूं तो इरेज करके उसे शेव देना है हमें अब मैं लूंगी ग्रीन कलर मैं पूरा ग्रीन क आपको देना क्या करना है बॉर्डर में हम डार्क लेंगे और बाद में वाटर से थोड़ा उसे फेला देंगे अब हमें ग्रीन कलर में थोड़ा यलो कलर मिक्स करना है जो हाइलाइट बोलते है उसे मतलब जो हमारी ड्राइंग में चमकी लिए जैसी स्टार के सद चमकता ह उसी तरह का ये शिम्ला में भी रखे जाए तो चमक ते इसलिए मैंने थोड़ा येलो कलर ग्रिन कलर में मिक्स कि देखो इस तरह से ये ड्राइंग हमारी पूरी हो गए आपको ये ही ड्राइंग बनानी है और फोटो क्लिक करके गुपे सेंड करना है बाई